स्वागत है दोस्तों हमारे YouTube channel study tips पर। दोस्तों आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। आज है 31 मई 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बनते हैं वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। तो चलते हैं अपने current affairs के सेशन की ओर। हिंदी पत्रकारिता दिवस किस दिन मनाया गया है? हिंदी पत्रकारिता दिवस मनाया गया दोस्तों 30 मई को। हिंदी पत्रकारिता दिवस 30 मई को मनाया गया है, यानी कि हिंदी जर्नलिज्म डे 30 मई को मनाया गया। तो आपको याद रखना है मई के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs होते हैं वो आज 31 मई है, 31 मई, और आज हम लोग आज मई के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं जो कि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, आज ये रिवीजन करना है हम लोगों को। और डेली बेसिस पर हम लोग उस मंथ के सारे इंपॉर्टेंट डेज को रिवीजन करते आ रहे हैं। तो आज लास्ट है डे, तो मई के मंथ के सारे इंपॉर्टेंट डेज को कवर यहाँ पर हम लोग करेंगे। 30 मई को मनाया गया हिंदी पत्रकारिता दिवस यानी कि हिंदी जर्नलिज्म डे। और ये जो 30 मई को मनाया गया है दोस्तों, ये क्यों मनाया गया? तो 1826 में, 1826 में, 1826 में कलकत्ता में भारत का पहला हिंदी अखबार निकला था। ठीक है, भारत का पहला 1826 में भारत का पहला हिंदी अखबार इसी तारीख को यानी कि 30 मई को निकला था। इसीलिए आज के दिन ही 30 मई के दिन बनाया जाता है हिंदी पत्रकारिता दिवस। और याद रखना है आपको 29 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है, 28 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है, 30 मई को और 31 मई को। तो चलते हैं एक बार करके हम लोग रिवीजन करते हैं सारे मई मंथ के डेज को। 1 मई को मनाया जाता है इंटरनेशनल लेबर डे यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस। और उसी दिन मनाया जाता है दोस्तों, उसी दिन मनाया जाता है मई दिवस। और मनाया जाता है 2 मई को वर्ल्ड लाफ्टर डे यानी कि वर्ल्ड विश्व हास्य दिवस। और ये जो मनाया गया इस बार तो मनाया गया विश्व हास्य दिवस 2 मई को, लेकिन ऐसे ये जनरली मनाया जाता है, ये मनाया जाता है फर्स्ट संडे ऑफ मई को। 3 मई को मनाया जाता है press freedom day, press freedom day. 4 मई को मनाया जाता है coal miners day, international fire fighters day और वर्ल्ड अस्थमा डे। आपको एक बार केवल इन सारे डेज को एक बार बोल जाना है और हमारे पीडीएफ से इसको रिवीजन कर लेना है। पीडीएफ का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया जाएगा, टेलीग्राम से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप टेलीग्राम चैनल से जुड़कर हमारे सारे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ना भूलें। तो 4 मई को कौन सा डे मनाया जाता है? Coal miners day. उसी तरह से 7 मई को कौन सा डे मनाया जाता है दोस्तों? 7 मई को मनाया जाता है वर्ल्ड एथलेटिक्स डे और रविंद्रनाथ टैगोर जयंती।
8 मई को कौन सा डे मनाया जाता है? रेड क्रॉस डे और वर्ल्ड थैलेसेमिया डे। 11 मई को कौन सा डे मनाया जाता है? National technology day. 12 मई को मनाया जाता है इंटरनेशनल नर्स डे। 15 मई को मनाया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय दिवस परिवारों के लिए। 17 मई को मनाया जाता है world telecommunication day, world hypertension day. आपको ये सारे डेज याद हो गए होंगे, आपको यहाँ से रिवीजन कर लेना है। 18 मई को मनाया जाता है वर्ल्ड वैक्सीन डे और इंटरनेशनल म्यूजियम डे। 21 मई को मनाया जाता है national anti terrorism day, anti terrorism day और नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे। और ये तो 21 मई को 2021 में मनाया गया, लेकिन ऐसे जनरली मनाया जाता है ये मई के तीसरे शुक्रवार को, मई के तीसरे शुक्रवार को नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे मनाया जाता है, तो आपको ये याद रखना है। 22 मई को मनाया जाता है international day for biological biodiversity. और इस दिन के उपलक्ष्य पर हमारे इंडिया में दो जो साजी एनएम है उनको क्या मिला और एक आपका क्या बोलते हैं शेरगांव जो बीएमसी है उनको कौन सा अवार्ड मिला है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। उसी तरह से 23 मई को आपको ये जो मई मंथ है लास्ट है आज दिन, तो मैं इस मंथ के सारे डेज को याद करवाऊंगा आपको। 23 मई को मनाया जाता है, 23 मई को वर्ल्ड टर्टल डे, हमने बात किया था इसके बारे में, वर्ल्ड टर्टल डे यानी कि विश्व कछुआ दिवस। उसी तरह से 24 मई को मनाया जाता है कॉमनवेल्थ डे, 24 मई को कॉमनवेल्थ डे याद रखना है, कॉमनवेल्थ डे यानी कि राष्ट्रमंडल दिवस। और 25 मई को मनाया जाता है, 25 मई को मनाया जाता है international missing child children's day, international missing children's day, अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस। और उसी दिन मनाया गया world thyroid day, world thyroid day यानी कि विश्व थायराइड दिवस। 28 मई को कौन सा दिवस मनाया गया था? 28 मई को मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय महिला स्वास्थ्य कार्रवाई दिवस, अंतर्राष्ट्रीय महिला स्वास्थ्य कार्रवाई दिवस। और वर्ल्ड हंगर डे भी 28 मई को मनाया गया, वर्ल्ड हंगर डे भी 28 मई को मनाया गया। 29 मई को कौन सा डे मनाया गया? 29 मई को बहुत ही important day Mount Everest day, कौन सा? Mount Everest day. और उसी दिन मनाया गया विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस यानी कि वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे। और 30 मई को जो जैसा कि हमने आज बात किया है, 30 मई को मनाया गया हिंदी पत्रकारिता दिवस। और 31 मई को मनाया जाता है वर्ल्ड नो टोबैको डे यानी कि विश्व, विश्व तंबाकू निषेध दिवस, विश्व तंबाकू निषेध दिवस 31 मई को मनाया जाता है, यानी कि आज के दिन विश्व तंबाकू निषेध दिवस वर्ल्ड नो टोबैको डे मनाया जाता है। तो चलिए ये रहा इंपॉर्टेंट डेज मई मंथ के।
ठीक है, तो आपको इसे याद रखना है क्योंकि एग्जाम में ये सब सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एफएसडीसी यानी कि financial stability and development council की कौन सी बैठक हाल ही में संपन्न हुई है? तो इसकी 22वीं बैठक एफएसडीसी की संपन्न हुई है और इसकी जो अध्यक्षता किया गया है वो निर्मला सीतारमन के द्वारा किया गया है। और ये जो एफएसडीसी है इसकी अध्यक्षता जो प्रेजेंट टाइम में जो फाइनेंस मिनिस्टर होती है वही करती हैं और इस टाइम पे हमारे फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? निर्मला सीतारमन। तो इन्हीं के द्वारा एफएसडीसी का क्या किया गया है? अध्यक्षता किया गया है और ये इसका 22वीं बैठक था। और ये जो ये एफएसडीसी को का मीटिंग जो हेल्ड किया गया है वो किस लिए किया गया है? तो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जो एपिडेमिक चल रहा है हमारे देश में, या यूँ कहें कि पूरे वर्ल्ड में जो चल रहा है कोविड नाइन्टीन, तो इसके कारण जो इकोनॉमिकल कंडीशन जो वीक हो गया है, जो ख़राब हो गया है, जो इसमें जो लचीलापन आ गया है, इसके स्थिरता के लिए, ठीक है, वित्तीय स्थिरता के लिए कैसे लोग का जीवन यापन सही से हो, इसके रखरखाव के लिए, इसका स्थिरता बनाए रखने के लिए इस मीटिंग को किया गया है। एफएसडीसी यानी कि financial stability and development council, और ये वर्चुअल रूप से हेल्ड किया गया है। इस बार 22वीं बैठक थी, इसकी अध्यक्षता किया गया है किसके द्वारा? निर्मला सीतारमन के द्वारा। आपको याद रखना है। बेलग्रेड ओपन टाइटल 2021 किसने जीता? बेलग्रेड ओपन टाइटल दो जो कि एक टेनिस का टेनिस टूर्नामेंट है, इसका जो टाइटल इस बार जीता है नोवाक जोकोविक, जो कि सर्बिया के खिलाड़ी हैं। आपसे ये भी पूछा जाता है कि किस देश के ये खिलाड़ी हैं, तो सर्बिया के खिलाड़ी हैं नोवाक जोकोविक। इसने बेलग्रेड ओपन टाइटल 2021 जीत लिया है। बात करते हैं नोवाक जोकोविक की, तो इन्होंने इस साल ऑस्ट्रेलियन ओपन को भी जीता था। ठीक है, ये ग्रैंड स्लैम होते हैं, चार ग्रैंड स्लैम्स होते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे। ऑस्ट्रेलियन ओपन को नोवाक जोकोविक के मेंस सिंगल यानी कि पुरुष एकल खिताब में ऑस्ट्रेलियन ओपन को नोवाक जोकोविक के द्वारा जीता गया। और ये जो नाओमी ओसाका है, ठीक है, ये जो ना, नाओमी ओसाका है, इन्होंने भी ऑस्ट्रेलियन ओपन को जीता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 को इन्होंने जीता है और ये महिला एकल यानी कि वुमेन्स सिंगल्स में इन्होंने नाओमी ओसाका, जो कि जापान की प्लेयर हैं टेनिस की, इन्होंने जीता है। तो बात करते हैं ग्रैंड स्लैम्स की, तो चार ग्रैंड स्लैम्स होते हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन, सबसे इसका इसका क्रम याद रखना है क्योंकि ये पूछा जाता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन, ठीक है, पहला ऑस्ट्रेलियन, दूसरा होता है फ्रेंच ओपन, ठीक है, फ्रेंच ओपन, तीसरा होता है विंबलडन, ठीक है, विंबलडन, और चौथा होता है यूएस ओपन। तो ये चार ग्रैंड स्लैम्स होते हैं टेनिस के, बहुत ही बड़े टूर्नामेंट है। और इनमें से ऑस्ट्रेलियन ओपन जो कि 26 फरवरी से स्टार्ट हुआ था, उसको जीत लिया है किसने? नोवाक जोकोविक के द्वारा। और इसमें मेन सिंगल में और वुमेन सिंगल में जापान की खिलाड़ी है नाओमी ओसाका, उसने वुमेन सिंगल में इस इस टाइटल को जीता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, कि लाख की खेती को कृषि का दर्जा किस राज्य सरकार द्वारा दिया गया है? लाख की खेती को कृषि का दर्जा छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा दिया गया है दोस्तों। तो याद रखना है ये जो लाख की खेती होती है इसमें क्या किया जाता है, इस पर कृषि का तो दर्जा दे दिया गया है, लेकिन लाख जो होता है केरिना लाका, केरिना लाका नामक जो एक कीट होता है, केरिना लाका, ठीक है, आपको याद रखना है, केरिना लाका नामक एक कीट होता है, कीड़ा होता है, इस इस पर इससे उत्पादित होता है ये एक लाख, ठीक है। लाख क्या होता है, ये जो केरिना लाका कीट होता है ये अपने चारों ओर एक रक्षा कवच, ठीक है, एक रक्षा कवच बनाता है, मतलब अपने अंदर से एक ये क्या करता है, सेक्रेट करता है कोई एक लिक्विड टाइप से, जिसको राल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? राल। ये एक रक्षा कवच बना लेता है अपने चारों ओर ये कीट, और इस कीट के ऊपर से ये जो रक्षा कवच है इसको खुरच के निकाल लिया जाता है और इसी को लाख कहा जाता है, इसी को लाख कहा जाता है। आपको याद रखना है केरिना लाका। और ये क्या होता है, ये जो कीड़े होते हैं इसे पेड़ पौधों पर तो बहुत मतलब ऐसे जनरली बहुत सारे जैसे पलाश के, कुसुम के तथा बेर के पेड़ों पर इनको पाले जाते हैं और यूकेलिप्टस पर भी पाले जाते हैं। तो आपको ये सब भी याद रखना है क्योंकि ये जनरल नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से और एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो इसीलिए आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये लाख होता है और लाख का यूज क्यों किया जाता है? लाख का यूज श्रृंगार की वस्तुओं, सील, सील में और क्या बोलते हैं जो इंसुलेटर होता है, जो आपका वायर के ऊपर जो इंसुलेटर होता है उसके लिए, वार्निश, फलों व दवा पर जो कोटिंग किया जाता है, पॉलिश व सजावट की वस्तुओं को तैयार करने के लिए लाख का यूज किया जाता है। तो बहुत ही फायदेमंद है किसानों के लिए, तो इसीलिए छत्तीसगढ़ के गवर्नमेंट ने इसको कृषि का दर्जा दिया है। बात करते हैं छत्तीसगढ़ की, तो छत्तीसगढ़ का जो सीएम है वो है भूपेश बघेल। कौन है? भूपेश बघेल। और यहाँ की जो गवर्नर है वो कौन है? अनुसुईया उइके। क्या याद, याद रखना है? अनुसुईया उइके। और बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो जो उत्तर प्रदेश के सीएम हैं आदित्य योगी आदित्यनाथ और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं आनंदीबेन पटेल, ठीक है। और बिहार के सीएम हैं नीतीश कुमार, यहाँ के गवर्नर हैं फागू चौहान, पंजाब के सीएम हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं वीपी बदनौर सिंह, ठीक है। तो ये आपको यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, रोजगार सेतु योजना की शुरुआत कहाँ की गई है? तो ये जो रोजगार सेतु योजना आप यहाँ देख पा रहे होंगे, रोजगार सेतु योजना शिवराज सिंह चौहान का यहाँ पिक्चर लगा हुआ है। इसका मतलब कि रोजगार सेतु योजना को मध्य प्रदेश की सरकार द्वारा स्टार्ट किया गया है, ठीक है। तो इस रोजगार सेतु योजना में क्या होगा कि जो प्रवासी मजदूर होते हैं, जो दूसरे राज्य से आते हैं काम करने के लिए, उनको रोजगार प्रदान करने के लिए यहाँ की सरकार काम करेगी और मनरेगा के तहत प्रवासी मजदूरों को रोजगार दिया जाएगा। मध्य प्रदेश के गवर्नमेंट द्वारा ये योजना शुरू किया गया है, रोजगार सेतु योजना। आपको याद रखना है इस योजना के बारे में। बात करते हैं मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश के जो सीएम है यहाँ दिख रहा है शिवराज सिंह चौहान, और यहाँ का जो अतिरिक्त प्रभार राज्यपाल के रूप में दिया गया है उनको दिया गया है आनंदीबेन पटेल को। छत्तीसगढ़ की बात करें तो हमने बात कर लिया है, अनुसुईया उइके यहाँ की गवर्नर है और राज्य यहाँ के सीएम है भूपेश बघेल। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के जो सीएम हैं वो हैं रा, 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 गहलोत साहब और यहाँ पर जो गवर्नर हैं वो है कलराज मिश्र। कौन है? कलराज मिश्र, ठीक है, कलराज मिश्र। और महाराष्ट्र की बात करें तो भगत सिंह कोश्यारी यहाँ का सीएम है और उद्धव ठाकरे, ए सॉरी उद्धव ठाकरे सीएम है और भगत सिंह कोश्यारी यहाँ पर क्या है, भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के गवर्नर है। अगर योजना के बारे में बात करें मध्य प्रदेश की तो मध्य प्रदेश में कुछ इंपॉर्टेंट योजना है जिसे आपको याद रखना है, जैसे कि पंख अभियान, ठीक है, पंख अभियान यहाँ का एक योजना है और इस योजना के तहत जो लड़कियाँ होती हैं, जो बालिकाएँ होती हैं, उनका प्रोटेक्शन, उनका प्रोटेक्शन के लिए ये रखरखाव करेगा पंख अभियान के द्वारा। ये मध्य प्रदेश का योजना है। बात करते हैं यहाँ पर एक मास्क, एक मास्क अनेक जिंदगी अभियान भी शुरुआत किया गया था, एक मास्क अनेक जिंदगी, ठीक है, ये मध्य प्रदेश की योजना है। और हम अपने वीडियोज में हर, हर दिन नए नए योजना, जो इंपॉर्टेंट योजना है राज्य के, उसको कवर करेंगे। तो आज क्या है मध्य प्रदेश एक मास्क अनेक जिंदगी यहाँ का योजना है। इसकी, इसके बाद यहाँ पर इंपॉर्टेंट योजना है इंतजार आपका अभियान, इंतजार आपका अभियान ये मध्य प्रदेश का योजना है। उसके बाद जीवन शक्ति योजना, जीवन शक्ति योजना, जीवन शक्ति योजना और यहाँ पर है जीवन अमृत योजना, जीवन अमृत योजना। आपको ये सारे अभियान, ये आपको ये सारे इंपॉर्टेंट योजना स्कीम्स आपको याद रखने हैं और ये सारे स्कीम्स आज हो रहे हैं मध्य प्रदेश के। पंख अभियान लड़कियों के, बालिकाओं के सुरक्षा के लिए ये अभियान यूज किया गया। एक मास्क अनेक जिंदगी, इंतजार आपका और जीवन शक्ति और जीवन अमृत योजना। चरण पादुका अभियान भी यहीं का योजना था। एफ I R आपके द्वार, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट योजनाएं हैं मध्य प्रदेश सरकार से रिलेटेड। चलिए आगे बात करते हैं। योगेश गौड़, जिनका निधन हाल ही में हो गया है, ये कौन थे? तो योगेश गौड़ एक गीतकार थे, ठीक है। तो इनका निधन हो गया है, आपको ये याद रखना है क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है कि योगेश गौड़ कौन थे। आपसे पूछा जाएगा गीतकार हैं, पत्रकार हैं, फिल्म निर्देशक, लेखक हैं, तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, योगेश गौड़ गीतकार थे, ठीक है। तो हमारा अगला क्वेश्चन है कि खीर भवानी मेला कहाँ मनाई जाती है? खीर भवानी मेला, जिसे कि खीर भवानी यात्रा भी कहा जाता है, ठीक है दोस्तों, खीर भवानी यात्रा भी कहा जाता है, इसे मनाया जाता है जम्मू कश्मीर में, ठीक है। इसे जम्मू कश्मीर में बहुत ही इंपॉर्टेंट मेला है और ये इंपॉर्टेंट ये और इस बार ये मनाया जाएगा यहाँ पर 18 जून से, ठीक है। और ज्येष्ठ के मंथ में इसे मनाया जाता है, ज्येष्ठ के मंथ में इसे मनाया जाता है। 18 जून को, 18 जून को इसे मनाया जाता है, जम्मू कश्मीर में मनाया जाएगा। और खीर भवानी यात्रा भी इसे कहा जाता है। और इस ये खीर भवानी मंदिर, जम्मू कश्मीर के खीर भवानी मंदिर में इस मेला को संपन्न कराया जाता है। और ये कहाँ पर है? तो तुल्ला मुल्ला विलेज, तुल्ला मुल्ला विलेज जम्मू कश्मीर में ये मंदिर है दोस्तों, तो यहाँ पर कराया जाता है। बात करते हैं जम्मू कश्मीर की, तो जो जम्मू जम्मू कश्मीर के अभी प्रेजेंट टाइम में यहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो हैं जीसी मुर्मू, यानी कि गणेश चंद्र मुर्मू यहाँ के प्रेजेंट टाइम में लेफ्टिनेंट गवर्नर एलजी हैं। ठीक है, राजस्थान की बात करें तो मैंने बात कर लिया है, मध्य प्रदेश की बात करें तो आप जानते हैं, उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड के जो यहाँ पर सीएम हैं वो है त्रिवेंद्र सिंह रावत। त्रिवेंद्र सिंह रावत, आपको ये इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं सीएम और गवर्नर, तो आपको ये याद रखना है। और हम एक वीडियो लाएंगे जिसमें सीएम और गवर्नर अपडेटेड आपको दे दिया जाएगा। उत्तराखंड के हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत और यहाँ की जो गवर्नर हैं वो है बेबी रानी मौर्य, बेबी रानी मौर्य आपको याद रखना है। वीरेंद्र वीरेंद्र कुमार जिनका निधन हाल ही में हो गया वो कौन थे? तो वीरेंद्र कुमार जिनका निधन हाल ही में हो गया वह थे एक राजनीतिज्ञ। ठीक है, आपसे पूछा जाएगा, ये देखिए एक वीरेंद्र कुमार हैं ये, ठीक है, ये एक राजनीतिज्ञ थे, ये एमपी थे यानी कि सांसद थे राज्यसभा के। ठीक है, राज्यसभा के सांसद थे और किस राज्य से थे? तो केरल से थे। आपको याद रखना है केरल के केरल से राज्यसभा सांसद थे वीरेंद्र कुमार जिनका निधन हो गया है। तो केरल की बात करें, केरल की बात करें तो आपसे पूछा जाएगा तो केरल के जो सीएम हैं वो हैं पिनराई विजयन। ठीक है, आपको याद रखना है पिनराई विजयन। और यहाँ के जो गवर्नर हैं आपको ये बताना है क्योंकि हर एक वीडियो में मैं यहाँ पर कवर करते जाता हूँ। एस ए आई यानी कि sports authority of India, sports authority of India, ठीक है, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के महानिदेशक डायरेक्टर जनरल संदीप प्रधान, संदीप प्रधान थे और इनका कार्यकाल अभी बढ़ा दिया गया है। कितने वर्षों के लिए? तो दो वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है। आपको याद रखना है दो वर्षों के लिए इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। बात करते हैं एस ए आई की, तो एस ए आई का जो हेडक्वार्टर है वो है नई दिल्ली में। ठीक है, नई दिल्ली में। और इसका स्थापना कब किया गया था? उन्नीस सौ चौरासी में, 1984 में स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया का स्थापना किया गया था। बात करते हैं कि आईएमएफ ने बांग्लादेश को कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए कितनी राशि प्रदान की है? सात सौ बत्तीस मिलियन डॉलर का ये राशि प्रदान की गई है आईएमएफ के द्वारा। तो आईएमएफ की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? आईएमएफ का हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी, वाशिंगटन डीसी। तो ये अमेरिका में है, वाशिंगटन डीसी इसका इसका हेडक्वार्टर है। इसकी अभी प्रेजेंट टाइम में जो एमडी है, मैनेजिंग डायरेक्टर है, वो है Kristalina Georgieva, Kristalina Georgieva. Headquarter इसका वाशिंगटन डीसी में है। इसके चीफ इकोनॉमिस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके जो चीफ इकोनॉमिस्ट है वो इंडिया की है गीता गोपीनाथ, गीता गोपीनाथ, ठीक है। और इसका जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि ये किसके द्वारा रन किया जाता है, यूनाइटेड नेशंस के द्वारा। इसकी स्थापना कब की गई थी आईएमएफ की, तो 27 दिसंबर 1945 को। आपको ये याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। आपको इस वीडियो का पीडीएफ टेली हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड करना होगा। उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ना भूलें। मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगा, आप वहां पर ज्वाइन करें और इस वीडियो के पीडीएफ को देखकर रिवीजन करें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और हम मिलेंगे कल नए current affairs के साथ। नए मंथ की शुरुआत होने जा रही है कल 1 जून से। तो जितने भी अभी तक के मई मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हो सकते हैं, वो बेस्ट 300 current affairs भी हम अपने चैनल पर आप लोगों के लिए लेकर आएंगे। प्रतियोगिता दर्पण का भी एनालिसिस हमारे चैनल पर कराया जाएगा, तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़ना ना भूलें। अपने चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, इन्फॉर्मेशन अच्छा लगता है, तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि आपको ऐसे ही यूजफुल वीडियोज की जानकारी सबसे पहले मिले। तो धन्यवाद दोस्तों, और मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में।